नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका bookseducation यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम कक्षा 12वीं हिंदी की पुस्तक अंतरा भाग दो, इसका पाठ जयशंकर प्रसाद। इसमें हम कवि जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय और कृतित्व परिचय भी समझेंगे और देवसेना का गीत इसकी व्याख्या भी समझेंगे। प्रश्नोत्तर के लिए आप हमारा दूसरा वीडियो वीडियो देख सकते हैं और कार्नेलिया का गीत उसकी व्याख्या और प्रश्नोत्तर का भी अलग से वीडियो है। तो विद्यार्थियों, वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए चलते हैं हम कविता की व्याख्या पर। सबसे पहले है कवि परिचय। जयशंकर प्रसाद कवि का नाम है। जयशंकर प्रसाद की रचनाएं बचपन से पढ़ते आए हैं, बहुत प्रसिद्ध कवि रहे हैं और इनका जो परिवार था उसमें भी कला के प्रति रुचि थी। बहुत संपन्न परिवार था, बहुत अमीर परिवार था। जयशंकर प्रसाद कवि एक ऐसे कवि हैं जिन्होंने नाटक, कविता, कहानियां और निबंध सब कुछ लिखा है। एक प्रतिभाशाली कवि थे, बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। परिवार में भी संपन्न थे, बहुत अमीर थे। इनके दादा और पिता दोनों ही अच्छे अमीर थे। तो इनका जन्म सन अठारह सौ नवासी में वाराणसी के लमही ग्राम में सुंगनी साहू, इनके जो परिवार का नाम था वो सुंगनी साहू के नाम से प्रसिद्ध था, उस परिवार में इनका जन्म हुआ। वाराणसी यानी कि जो काशी है। इनका परिवार धनाढ्य था, अमीर था। पिता का नाम देवी प्रसाद सुंगनी साहू के नाम से प्रसिद्ध थे। माता मुन्नी देवी। तो इनके पिता का नाम देवी प्रसाद था और माता का नाम मुन्नी देवी था। घर पर ही शिक्षा का प्रबंध किया गया, घर पर ही शिक्षक पढ़ाने आते थे इनको। अब देखो इतने पैसे वाले थे कि इनको पढ़ाने के लिए घर पर ही शिक्षक आते थे। उस समय की बात है, सन उन्नीस सौ के आसपास की बात। तो हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत इनका खूब अध्ययन इन्होंने किया। अब देखो इनकी जो शिक्षा का प्रबंध किया गया था, कुछ समय स्कूल में गए, लेकिन वहां सातवीं तक इनकी जो शिक्षा हो पाई। उसके बाद घर पर इनके लिए प्रबंध किया गया। तो घर से ही इनके साहित्य में रुचि हो गई। इनकी जो कला और साहित्य है उनमें इनकी रुचि पैदा हो गई, क्योंकि इनके दादा भी कला प्रेमी थे। जो कला साहित्यकार थे उनको बड़ा आदर करते थे, उनका सम्मान करते थे।
और समाज में भी उनका बड़ा सम्मान था। इन्होंने वेदों और उपनिषदों का विशेष अध्ययन किया। छोटी उम्र में कविता रचना करने लग गए थे। एक छोटी सी उम्र में इन्होंने कविता लिखना शुरू कर दिया था। जब वे नौ साल के थे तभी इन्होंने सवैया यानी सवैया छंद में इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था और इन्होंने अपने गुरु को दिखाया। इन्हें छायावादी कविता का स्तंभ कहा जाता है। स्तंभ का मतलब है जो बिल्कुल जिसके आधार हैं। महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और jaishankar prasad, ये चारों छायावादी कविता के स्तंभ कवि कहे जाते हैं। तो जो jaishankar prasad हैं वो भी इस स्तंभ में शामिल हैं। इनके जो प्रारंभिक शिक्षक हैं वो मोहिनी लाल गुप्त थे, यानी कि इनके जो गुरु थे मोहिनी लाल गुप्त। कलाधर के नाम से नौ वर्ष की अवस्था में इन्होंने सवैया लिख दिया था। कलाधर के नाम से रचना की थी इन्होंने। इनके तीन विवाह हुए, कितने आश्चर्य की बात है, लेकिन ये बड़े दुख की भी बात है। इनकी माताजी भी इन्हें बचपन में छोड़ के चली गई थी, इनके पिताजी का देहांत भी जल्दी हो गया था। और इनकी जो पत्नियां हैं एक के बाद एक, एक के बाद एक सब मरती चली गईं। पहली पत्नी उनको टीबी हो गई थी, वो टीबी से मर गई। दूसरी पत्नी उनको भी टीबी हो गई, वो भी टीबी से मरी। फिर तीसरी पत्नी से उन्होंने शादी की। और देखो आश्चर्य की बात तो यह है कि इनका जब निधन हुआ तो इनका निधन भी टीबी की वजह से हुआ। उस समय टीबी का इलाज इतना नहीं था जितना आज है। थोड़ी बहुत दवाएं हुआ करती थी आयुर्वेद वगैरह की, इतनी जांचें नहीं थी जैसी आज की सुविधा है। तो टीबी के कारण इनका पूरा परिवार मौत के मुंह में चला गया और सन उन्नीस सौ सैंतीस में पंद्रह नवंबर को इनका निधन हो गया। अब आते हैं इनके कृतित्व परिचय पर कि इन्होंने क्या लिखा, कविता, कहानियां, नाटक क्या-क्या लिखे। तो प्रसाद जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, इसलिए उन्होंने कहानी, कविता, नाटक, उपन्यास और निबंध जैसी अनेक विधाओं पर लेखनी चलाई। अनेक विधाओं यानी कहानी पर कहानी भी लिखी है, कविता भी लिखी है, नाटक भी लिखे हैं, उपन्यास भी लिखे हैं और निबंध भी लिखे हैं। काव्य संग्रह, काव्य संग्रह यानी कि जो इनकी कविताओं की जो किताबें हैं वे कामायनी, चित्राधार, महाराणा का महत्व, प्रेम पथिक, झरना, आंसू, लहर आदि बहुत सारी रचनाएं हैं। ये केवल उनके कुछ नाम हैं। और जो कामायनी महाकाव्य है वो हिंदी का श्रेष्ठ महाकाव्य माना जाता है, श्रेष्ठ महाकाव्य माना जाता है कामायनी को। नाटक भी लिखे इन्होंने, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, राज्यश्री, अजात शत्रु, ध्रुव स्वामिनी आदि। उन्होंने ऐतिहासिक विषयों पर ज्यादातर नाटक लिखे हैं। और उन्होंने उनकी जो पहली रचना थी प्रेम पथिक, उन्होंने पहले ब्रज भाषा में लिखी, उसके बाद उसको खड़ी बोली में उन्होंने परिवर्तित किया।
उपन्यासों में कंकाल, तितली और इरावती, ये तीन उपन्यास हैं। ये दो तो पूरे हो गए थे, इन्होंने पूरे कर दिए, लेकिन जो इरावती है, इरावती इनका पूरा नहीं हो पाया और बीच में इनका निधन हो गया, तो ये इनका अधूरा उपन्यास है इरावती। कहानियों में छाया, प्रतिध्वनि, आंधी, इंद्रजाल आदि, यानी कि छाया, प्रतिध्वनि, इंद्रजाल और आंधी, ये कहानी संग्रह हैं, इनमें बहुत सारी कहानियां हैं। साहित्य की विशेषताएं, अब इन्होंने जो काव्य लिखा उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। प्रकृति के सौंदर्य का चित्रण, इनकी जो रचनाएं हैं इनमें प्रकृति के सौंदर्य का चित्रण देखने को मिलता है। मानव प्रेम और सौंदर्य पर बल दिया है, ईश्वर प्रेम पर बल दिया है, देश प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना इनके रचनाओं में अधिकतर देखने को मिलती है, क्योंकि जो ऐतिहासिक नाटक हैं उनको भी इन्होंने राष्ट्र को ही संबोधित करके, यानी कि राष्ट्रीयता पर बल देने के लिए ही उनमें ऐसे भाव और विचार भरे हैं। यानी कि उनका जो विषय है वो ऐतिहासिक है, लेकिन उनकी जो विचारधारा है वो आधुनिक विचारधारा यानी कि राष्ट्रीयता की है। नारी के प्रति श्रद्धा का भाव है। अब देखिए, अब आते हैं हम जो हमारा पाठ है jaishankar prasad का, उसमें दो कविताएं हैं आपके लिए, देवसेना का गीत और कार्नेलिया का गीत। पहले हम देवसेना के गीत की वो एक भूमिका जान लेते हैं कि ये पाठ कहाँ से लिया गया है और इसमें क्या बताया गया है। देखो विद्यार्थियों, jaishankar prasad ने जो भी रचनाएं लिखी हैं उन रचनाओं को उस समय में खूब पढ़ा गया और खूब सराहा गया, क्योंकि उस समय के विशेष विद्वान थे, बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। इन्होंने जो भी ऐतिहासिक नाटक लिखे हैं उन नाटकों में इन्होंने बीच-बीच में गीत लिखे हैं, और वो जो गीत हैं, ये जो एक स्कंदगुप्त नाटक है, स्कंदगुप्त नाटक में ही इन्होंने एक गीत लिखा और उसे देवसेना का गीत नाम दिया गया। ये वही गीत है, वही कविता है, तो ये नाटक से लिया गया है। यह गीत स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। देवसेना स्कंदगुप्त से प्रेम करती है, और देवसेना कौन है? देवसेना मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन थी। लेकिन स्कंदगुप्त कौन? स्कंदगुप्त क्या करते थे? स्कंदगुप्त विजया से प्रेम करते थे। एक विजया और थी वहां की कन्या, उससे प्रेम करते थे। तो एक बार मालवा ने, जो मालवा राज्य है, उस पर हूणों के आक्रमण के बाद मालवा तहस नहस हो गया, तहस नहस बिल्कुल नष्ट कर दिया। इसमें स्कंदगुप्त हार गए, सारा परिवार सब राज्य छिन्न भिन्न हो गया था। स्कंदगुप्त हार जाते हैं और देवसेना का पूरा परिवार युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो जाता है। स्कंदगुप्त बहुत दिनों के बाद देवसेना के पास आते हैं। देवसेना तब तक तब पर्णदत्त के साथ आश्रम में रहकर गुजारा करती है और भीख मांगती है, गाना गाती है।
स्कंदगुप्त देवसेना से प्रणय निवेदन करता है। प्रणय निवेदन का मतलब प्रेम का निवेदन, यानी कि स्कंदगुप्त अब उनसे प्रेम करना चाहते हैं। वो कहते हैं कि अब हम दोनों प्रेम कर सकते हैं, क्या तुम मुझसे प्रेम करोगी? तो लेकिन जो देवसेना है पहले स्वयं ही स्कंदगुप्त से प्रेम करती थी, परंतु वह अब उससे विरक्त हो चुकी है, देश सेवा का प्रण ले चुकी है। अतः वह स्कंदगुप्त के प्रेम निवेदन को अस्वीकार कर देती है, अस्वीकृत कर देती है, स्कंदगुप्त को मना कर देती है कि मैं अब प्रेम नहीं करना चाहती। फिर उस प्रेम की वेदना को महसूस करती है। अब स्कंदगुप्त भी आजीवन कुंवारा रहने का व्रत धारण करके वापस चला जाता है, लेकिन देवसेना मन ही मन उस दुख को महसूस करती है कि जिस व्यक्ति को मैंने जीवन भर चाहा वह व्यक्ति जब आज मुझे मिलने लगा है तो मैंने खुद ही उससे मना कर दिया। तो देखो कितनी अजीब स्थिति उनके सामने पैदा हो जाती है, कितना दुख होता है कि जिस व्यक्ति को वो जीवन भर चाह रही हैं उसी व्यक्ति को वो नहीं अपना पा रही है। तो जीवन का जो अंतिम समय चल रहा है, क्योंकि वो भी जीवन का बहुत लंबा समय निकल चुका है, तो वो कह रही है कि अब इस जीवन की अंतिम बेला में मैं केवल देश की सेवा करूंगी और अब विवाह नहीं करना चाहती। तो आइए कविता की व्याख्या पर चलते हैं। तो कविता की व्याख्या करने से पहले हम कविता की व्याख्या करने के लिए क्या-क्या चीजें जरूरी हैं, ये उसका संदर्भ और प्रसंग, इन दोनों चीजों पर भी चर्चा करेंगे। देखो विद्यार्थियों, संदर्भ और जो प्रसंग है वो कविता की व्याख्या के लिए महत्वपूर्ण अंग है। जब आपके पेपर में आती है व्याख्या करने के लिए तो उसमें संदर्भ प्रसंग सहित आती है, तो उसमें आपको प्रसंग भी लिखना है और संदर्भ भी लिखना है। तो संदर्भ कैसे लिखते हैं, उसमें पाठ्य पुस्तक का नाम लिखेंगे और पाठ का नाम लिखेंगे और कवि का नाम लिखते हैं। तो प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो के devsena ka geet शीर्षक से लिया गया है। अब यहां देखो आपकी पाठ्य पुस्तक ये तो अंतरा है, यदि इसकी जगह अंतरा भाग एक हो या दूसरी और कोई पुस्तक हो तो आपको इसकी जगह केवल नाम बदल देना है, बाकी जो फॉर्मूला है, जो फॉर्मेट है वो ऐसे रहेगा। ये devsena ka geet यहाँ कविता का नाम है, आप यहाँ उसकी जगह पाठ का नाम लिख देंगे, तो फॉर्मेट यही रहेगा। बाकी उसमें आपको पुस्तक का नाम, कविता का नाम और जो उसका लेखक या कवि है उसका नाम बदल देना है। यह गीत jaishankar prasad द्वारा रचित स्कंदगुप्त नाटक का अंश है। ये इसका संदर्भ है। संदर्भ का मतलब होता है कि ये जो आप पढ़ रहे हैं इसकी पृष्ठभूमि क्या है, ये कहाँ से लिया गया है, <clears throat> इसकी मूल रचना का क्या नाम है। अब प्रसंग क्या होगा, मालवा पर हुणों की विजय के बाद स्कंदगुप्त देवसेना के पास आता है, देवसेना से प्रणय निवेदन करता है, किंतु देवसेना मना कर देती है और स्कंदगुप्त लौट जाते हैं। देवसेना प्रेम की वेदना को इस गीत में प्रकट करती हुई कहती है। अभी जो गीत है वो देवसेना की वेदना का गीत है, मन में महसूस करती जाती है और शब्दों को बोलती जाती है, तो ये उसकी वेदना प्रकट हुई है इस गीत में, तो ये इसका प्रसंग है।
अब आते हैं इसकी व्याख्या पर कि आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। अब देखो हमने इसकी व्याख्या को हमने यहां लिख दिया है, लेकिन पहले हम इसको मौखिक समझ लेते हैं, उसके बाद हम इसको पढ़ करके आपको दिखाएंगे। कवि ये क्या कहते हैं कि जो देवसेना है वो अपनी वेदना को प्रकट करते हुए कहती है कि आह, अरे वेदना मिली विदाई कि जीवन के अंतिम समय में, अर्थात विदाई के समय में भी मुझे क्या मिली, वेदना ही मिली। यानी मेरे जीवन का अंत होने वाला है, मेरा अंतिम समय चल रहा है, जीवन के केवल कुछ समय बाकी है, उसमें भी मुझे ये वेदना देखने को मिली है, वेदना मिली है। अब वेदना उन्होंने किसको कहा है? एक तो पहले ही दुख था कि उनको स्कंदगुप्त पहले नहीं मिले, फिर युद्ध हो गया, उनका पूरा परिवार समाप्त हो गया, राज्य नष्ट हो गया। फिर जब स्कंदगुप्त आए तो स्कंदगुप्त को भी उन्होंने मना कर दिया कि वो उनसे प्रेम नहीं करेंगे। तो ये जो दुख है, ये दुखों का सिलसिला उनके जीवन भर रहा। और वो कहती हैं कि अब तक था जैसा तो था, लेकिन जीवन के अंतिम समय में भी मुझे दुख ही मिला, मुझे वेदना ही मिली है। मैंने भ्रमवश जीवन संचित, मैंने भ्रम के वश में होकर जीवन संचित, जीवन में जो कुछ भी संचित किया, इकट्ठा किया, संचित का अर्थ होता है इकट्ठा, जो कुछ भी इकट्ठा किया उसे मधुकरियों की भीख लुटाई। मधुकरी का अर्थ होता है पके हुए अन्न, पका हुआ अन्न की भिक्षा। यानी जिस तरह से कोई व्यक्ति पके हुए अन्न की, अन्न को भिक्षा में दे देता है और खुद रह जाता है, ठीक उसी तरह से मैंने जो अभिलाषाएं, जो प्रेम स्कंदगुप्त के प्रति इकट्ठा किया था, वो सब कुछ आज मैंने लुटा दिया मधुकरी की भांति। यानी अब मेरे पास उसमें से कुछ भी शेष नहीं है, क्योंकि अब मैंने उनसे प्रेम करने के लिए मना कर दिया है। तो इस तरह से इनकी जो देवसेना है वो क्या कहती हैं कि जो भ्रमवश उन्होंने जो कुछ भी इकट्ठा किया था वो सब कुछ उन्होंने आज लुटा दिया है, अब उनके पास कुछ नहीं है। अब इस पद की जो व्याख्या है उसको हम यहाँ पढ़ लेते हैं कि आपको लिखनी कैसे है। आप चाहें तो इसे अपनी कॉपी में भी उतार सकते हैं। बार बार आपका मोबाइल में देखने का जो नेट है या जो समय है वो बचेगा और आप उसको आसानी से पढ़ सकते हैं। तो देवसेना कहती है कि आ मुझे विदाई के समय में भी वेदना मिली है, अर्थात जीवन के अंतिम क्षणों में भी मुझे वेदना अर्थात दुख ही मिला। मैंने जीवन में भ्रम के वश में होकर जो भी अर्जित किया था, जो भी यौवन के क्रियाकलाप किए, वह सब आज मैंने पके हुए अन्न की भिक्षा की भांति भीख में लुटा दिया। कहने का आशय है कि स्कंदगुप्त के प्रति प्रेम जीवन भर रहा, परंतु जब वह मुझे मिले हैं तो मैंने ही उनके प्रणय निवेदन को अस्वीकार कर दिया। यौवन के क्रियाकलापों को भ्रमवश किए गए कार्य मानती है।
यौवन में जो भी कुछ उसने जो अभिलाषाएं व्यक्त की, जो उसकी स्कंदगुप्त से जो प्रेम किया, वो सब कुछ उसे क्या मानती है कि वो मेरे भ्रमवश किए गए क्रियाकलाप हैं, वो मैंने सोच समझकर नहीं किए। कैसे किए? भ्रमवश, क्योंकि उसको लगता था कि स्कंदगुप्त उनको एक दिन मिल जाएंगे, लेकिन जब तक उनकी इच्छा थी तब तक उनको वो नहीं मिले। अब आगे देखते हैं। छल छल थे संध्या के श्रम कण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, यानी संध्या के श्रमकण, श्रमकण का मतलब होता है श्रम बिंदु अर्थात पसीने की बूंदें, कि संध्या के समय परिश्रम के कारण जो पसीने की बूंदें माथे पर छल छलाती हैं, पसीने की बूंदें आ जाती हैं, झलकती हैं, उसी तरह से वो आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। कैसे गिरते हैं वो जो पसीने की बूंदें हैं? आंसुओं के समान टप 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 गिरने लगते हैं। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। मेरी यात्रा कि मेरी जो जीवन रूपी यात्रा, यहां पर देखो, यहां रूपक अलंकार है, रूपक अलंकार है जीवन रूपी यात्रा, और आंसू से आंसुओं के समान श्रमकण, तो यहां पर उपमा अलंकार है। तो दोनों अलंकार आए हैं, उपमा भी है और रूपक भी है। तो मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई, कि मेरी जीवन रूपी यात्रा पर नीरवता माने खामोशी, उदासी, अनंत माने कभी ना अंत हो जिसका, ऐसी अंगड़ाई ले रही थी। अर्थात मेरे जीवन रूपी यात्रा पर हमेशा से उदासी छाई रही, हमेशा से वो मेरे पास ही चिपकी रही, मुझे कभी उसने छोड़ा नहीं। अब इस व्याख्या को देखते हैं जो उसका सार है कि देवसेना कहती हैं कि श्रम करने के कारण संध्या के समय माथे से पसीने की बूंदें आंसुओं के समान गिर रही हैं। देवसेना मेरी जीवन रूपी यात्रा पर खामोशी अंतहीन अंगड़ाई ले रही है। देवसेना कहती है कि मेरी जो जीवन रूपी यात्रा है उस पर खामोशी अंतहीन अंगड़ाई ले रही है। कहने का भाव क्या है? भाव यह है कि देवसेना के जीवन में दुख ही भरा रहा, पूरे जीवन भर दुख रहा। जीवन भर जिस सुख की कामना करती रही वह सुख उन्हें प्राप्त न हो सका, और अब जीवन के अंतिम क्षणों में स्कंदगुप्त का प्रेम मिला तो देवसेना ने आजीवन विवाह न करने का संकल्प ले लिया। इस तरह से अब भी वही उदासी ही बनी रही, यानी कि पहले भी वही उदासी थी और आज भी वही उदासी है।
अब इन दोनों पदों का, यानी कि जो दो हैं जो हमने पद पढ़े हैं अभी, अब हम इनका काव्य सौंदर्य देखते हैं। अब देखो, काव्य सौंदर्य आपके पेपर में निश्चित रूप से एक प्रश्न आता है, तो हमने यहाँ व्याख्या के साथ साथ काव्य सौंदर्य भी प्रत्येक पद का दिया है। तो काव्य सौंदर्य को हम स्पष्ट करने के लिए दो पक्षों की चर्चा करते हैं। पहला होता है भाव पक्ष और दूसरा होता है कला पक्ष। तो पहले भाव पक्ष को देखते हैं। भाव पक्ष में हमें क्या बताना होता है? भाव पक्ष में हमें बताना होता है कि इस पंक, इन पंक्तियों में या इस काव्यांश में मुख्य रूप से क्या भाव है या किसकी चर्चा की गई है, वो भाव सौंदर्य होता है। तो इसमें वेदना मिली विदाई पंक्ति देवसेना की अंतर्मन की वेदना को इंगित करती है, इनकी उसकी ओर इशारा करती है कि देवसेना की अंतर्मन की वेदना प्रकट हुई है। देवसेना यौवन काल में किए गए क्रियाकलापों को और अभिलाषाओं को भ्रमवश किए गए संचित कार्यों की श्रेणी में रखती है। देवसेना की वेदना का मार्मिक चित्रण किया गया है, ये इसका भाव पक्ष है। चाहे कोई सी भी कविता हो, उसके भाव को दो तीन पंक्तियों में आपको प्रकट कर देना है, वो भाव सुंदर होता था। कला पक्ष, कला पक्ष में हम क्या करते हैं? कला पक्ष में हमें बताना होता है कि वो कौन सी भाषा है, यानी कि भाषा की कौन सी बोली है। हिंदी भाषा ही है, हिंदी की कौन सी बोली है, उसमें कठिन शब्द हैं, सरल शब्द हैं, या अलंकार, छंद, वो सारी चीजें हमें इसमें बतानी होती हैं। तो इसमें पहला पॉइंट होगा हमारा कि हिंदी की खड़ी बोली भाषा का प्रयोग किया गया है। हिंदी की खड़ी बोली है इसमें। तत्सम शब्दों की बहुलता है। कठिन शब्द हैं, जो शब्द हैं जो संस्कृत से ज्यों के त्यों आए हैं, संस्कृत निष्ठ शब्दावली है, तत्सम शब्द हैं। आंसू से गिरते, ये जो पंक्ति है इसमें उपमा अलंकार है, व्याख्या करते समय भी आपको बताया था। मधुकरियों की भीख, इसमें रूपक अलंकार है। छल छल, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। नीरवता अर्थात खामोशी का, उदासी का मानवीकरण किया गया है, अतः यहाँ मानवीकरण अलंकार भी है। तो यहाँ उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार और मानवीकरण अलंकार है। भाषा में चित्रात्मकता और संगीतात्मकता का गुण है। चित्रात्मकता का मतलब है कि वर्णन करते करते हमें ऐसा महसूस हो कि कोई चित्र हमारे सामने बन गया है, वो चित्रात्मकता होती है। इसलिए यहाँ पर चाक्षुष बिंब है। क्या बोलते हैं इसको? चाक्षुष बिंब। चाक्षुष माने जो नेत्रों से, नेत्रों के माध्यम से प्रकट होता है। इसमें करुण रस है, करुणा की भावना है, क्योंकि दुख प्रकट हुआ इसलिए इसमें करुण रस है। अगले पद जो है, श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उन्हीं दी श्रुत में किसने यह विहाग की तान उठाई।
अब आगे कहती हैं देवसेना कि श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, श्रमित स्वप्न कि थके हुए को जैसे स्वप्न दिखता है, अर्थात थके हुए स्वप्न की मधुमाया में, यानी आदमी जब स्वप्न देखता है तो कहीं किसी एक ऐसे मीठे माया में खोया हुआ आता है, उसे मधुर मधुर सपने दिखाई देते हैं, तो उसके आनंद में डूबा हुआ होता है, उसका नींद खोलने का मन नहीं करता। तो गहन विपिन की तरु छाया में, गहन विपिन किसी घने जंगल में एक तरु छाया, तरु माने पेड़, कि घने जंगल में एक पेड़ की छाया में कौन सोया हुआ है? पथिक, एक पथिक सोया हुआ, एक राहगीर सोया हुआ है, क्योंकि वो थक गया है और क्या कर रहा है वो? स्वप्न देख रहा है, मीठे मीठे स्वप्न देख रहा है। अब उनींदी श्रुति में किसने, उनींदी श्रुति यानी कि वो नींद आ रही है, उस नींद यानी कि उनींदी सोए हुए कान में, श्रुति माने कान में ना जाने किसने यह विहाग की तान उठाई। विहाग माने पक्षी, कि पक्षी की जो मधुर तान है पता नहीं किसने गुनगुना दी। अब देखो पथिक के माध्यम से वो अपने आप को प्रकट करना चाहती है कि मैं एक अब बिल्कुल थके हुए की भांति अब सो रही हूं, अर्थात कहने का मतलब है कि मेरे जीवन में से प्रेम बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब ऐसे समय में जब मैं विरक्त हो चुकी हूं, प्रेम नहीं करना चाहती हूं, तो स्कंदगुप्त ने आकर के एक मीठी तान पक्षियों की राग की तरह मेरे कान में सुना दी कि मैं तुम्हें प्रेम करना चाहता हूं। तो उन्होंने मेरे सोए हुए सपनों में, यानी कि जो मैं मीठे मीठे स्वप्न देखा करती, देख रही थी, वो सब कुछ क्या हो गया, वो टूट गए। पहले जब स्वप्न देखती थी तो उस समय स्कंदगुप्त ने मना कर दिया था, लेकिन अब जब वो थक चुकी हैं, इस जीवन वेला से विदा लेना चाहती हैं, तो उस समय स्कंदगुप्त उन्हें प्रेम करना चाहते। अंतिम पड़ाव पर स्कंदगुप्त का प्रेम निवेदन देवसेना को एक विहाग राग के समान प्रतीत होता है। जिस तरह से थका हुआ राहगीर किसी घने जंगल में किसी वृक्ष की घनी छाया में सोया हुआ है और वह सपने देख रहा है, और उस समय उस पथिक की, की नींद की अवस्था में किसी पक्षी ने उसे मीठे राग की तान सुना दी। ये बड़ा की मात्रा गलत लगी है, तो उसकी नींद में विघ्न हो जाता है। उसी प्रकार मैं जब इन सारी अभिलाषा और क्रियाकलापों को त्याग चुकी हूं, तो ऐसी अवस्था में स्कंदगुप्त मुझसे प्रेम निवेदन कर रहे हैं, राग की तान सुना रहे हैं, इससे अब मुझे कोई सुख नहीं मिलने वाला है, अर्थात मुझे अब इससे कोई फायदा नहीं है। आगे क्या कहती हैं वो? लगी सतृष्ण दीठ थी सबकी, रही बचाए फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली, तूने खो दी सकल कमाई। वो कहती हैं कि लगी सतृष्ण, सतृष्ण का मतलब है कि तृष्णा सहित, वासना सहित, दीठ माने नजर, कि सबकी वासना भरी नजर मेरे ऊपर लगी रहती थी। कब? ये अपने यौवन काल की बात कर रही हैं।
जब वो युवा थी तो सबकी वासना भरी नजर मेरे ऊपर लगी रहती थी और मैं बचाए फिरती कब की, और मैं उसको अपने यानी कि अपने आप को, अपने यौवन को उन सबसे बचाए फिरती थी। देखो यहां पर देवसेना ने एक, एक ऐसे कड़वे सत्य को भी उजागर किया है कि जैसी स्थितियां आज की हैं वैसी स्थितियां उस समय भी थी। महिलाओं पर या युवतियों पर पुरुषों की किस तरह की नजर रहती थी जैसी आज रहती है, यानी कि आज भी लोग गंदी नजरों से महिलाओं को देखते हैं, उस समय भी यही हाल था, भले ही राजा महाराजाओं का जमाना था। तो उस समय में अपने यौवन को उन गंदी नजरों से, उस वासना भरी नजरों से बचाए फिरती थी। मेरी आशा आह बावली, और कहती हैं कि ये जो मेरी आशा है बड़ी बावली है, पता नहीं क्या क्या उम्मीद लगाए बैठी है। तूने खो दी सकल कमाई, अब इसने अपनी सारी पूंजी सारी कमाई खो दी है। अब यह कौन सी कमाई की बात कर रही है देवसेना? देवसेना उस कमाई की बात कर रही हैं जो उन्होंने जीवन भर भ्रमित होकर के कमाई थी। क्या जो यौवन के क्रियाकलाप थे, जो स्कंदगुप्त के प्रति जो प्रेम भाव थे, जो सब कुछ उसने अपने मन में इकट्ठा करके रख रखा था, आज वो सब कुछ उसने खो दिया है, क्योंकि उसने स्कंदगुप्त से प्रेम निवेदन, प्रेम को प्रेम करने के लिए मना कर दिया। अब इसकी व्याख्या का सार देखिए कि मेरे यौवन काल में सबकी तृष्णा भरी प्यासी नजर मुझ पर लगे रहती थी, मैं स्वयं को उनसे बचाए फिरती थी। उस समय मैं स्कंदगुप्त से प्रेम करती थी, परंतु स्कंदगुप्त मुझसे प्रेम नहीं करते थे। यह मेरी आशा भी बावली है जो इन सब की आशा लगाए रहती थी कि जीवन में कभी ना कभी तो स्कंदगुप्त का प्रेम मुझे प्राप्त होगा, लेकिन आज मैंने जीवन भर की वह पूरी कमाई अर्थात सारे क्रियाकलाप और अभिलाषा खो दी है, अभिलाषाएं खो दी हैं, अभिलाषाएं खो दी हैं, सब कुछ खो दिया उसने। अब इनका काव्य सौंदर्य, पहला भाव सौंदर्य कि इन पंक्तियों में देवसेना की वेदना और अंतर्द्वंद्व साकार हो उठा है। स्कंदगुप्त के प्रणय निवेदन को विहाग की तान कहा गया है। देवसेना के विरक्त मन की अभिव्यक्ति हुई है। यहां उन्होंने सब कुछ यानी कि प्रेम से विरक्ति का भाव प्रकट किया है। कलापक्ष, भाषा खड़ी बोली हिंदी है, ठीक उसी तरह की जिस तरह से पहले पदों में थी। भाषा में चित्रात्मकता का गुण है, भाषा में संगीतात्मकता है, संस्कृत निष्ठ शब्दावली है, तत्सम भी इसको बोल सकते हैं कि तत्सम शब्दावली है। प्रतीकात्मकता, ये ता है यहाँ, प्रतीकात्मकता का समावेश किया गया है। स्मृति बिंब है, यानी वो याद कर रही है अपने पिछले समय को, जो स्मृति बिंब है, और सर्वत्र स्वप्न में अनुप्रास अलंकार है।
चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई। अब वो क्या कहती है कि चढ़कर मेरे जीवन रथ पर, कि मेरे जीवन रूपी रथ, यहां पर रूपक अलंकार है कि मेरे जीवन रूपी रथ पर चढ़कर कौन आ रहा है? प्रलय चल रहा अपने पथ पर। प्रलय कहां चल रहा? अपने पथ पर, यानी कि जो मेरा जीवन रूपी रथ है उस पर कौन चढ़ रहा है? प्रलय। प्रलय अपने रास्ते पर चल रहा है, लेकिन उसने रास्ता क्या बनाया है? मेरे जीवन रूपी रथ को उसने अपनी यात्रा, अपना रास्ता चुन लिया है। यानी मेरे जीवन रूपी रथ पर सवार होकर के वो अपने पथ पर चल रहा है। कौन? प्रलय की बात करती है। प्रलय का क्या मतलब है यहां? संघर्ष, जो संघर्ष है। मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई। वो कहती हैं कि मैंने उस प्रलय से, उस संघर्ष से हारी हुई होड़ लगाई, यानी मुझे पहले से पता था कि मेरी हार होगी, लेकिन फिर भी निज दुर्बल पद बल पर, मैंने अपने कमजोर पदों के बल पर भी, मुझे पता था कि मैं कमजोर हूं, फिर भी मैंने उससे हारी होड़ लगाई और मैं हार भी चुकी हूं। इसकी व्याख्या देवसेना स्वयं से कहती है कि मेरे जीवन रूपी रथ पर सवार होकर अपने रास्ते से चला जा रहा है। मैंने अपने दुर्बल पैरों के बल पर उस प्रलय से ऐसे होड़ लगाई है जिसमें मेरी हार निश्चित है। अपनी हार निश्चित होने के बावजूद भी मैं प्रलय से लोहा ले रही हूं, भारी विषम परिस्थितियों से संघर्ष करती रही हूं। अब आते हैं इसके काव्य सौंदर्य पर कि भाव पक्ष क्या है। इस काव्यांश में देवसेना की मन स्थिति का यथार्थ चित्रण हुआ है। देवसेना में जीवन संघर्ष करने से थकने के कारण निराशा की भावना दिखाई देती है। देवसेना की वेदना और निराशा का मार्मिक चित्रण हुआ है। यह इसका भाव सौंदर्य है। कला, कला सौंदर्य, इसको शिल्प सौंदर्य भी बोलते हैं। शिल्प परीक्षा में दोनों तरह से आ सकता है, कला सौंदर्य या शिल्प सौंदर्य। प्रस्तुत काव्यांश में खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग हुआ है। जीवन रथ में रूपक अलंकार है। पथ पर हारी होड़ और लौटा लो, इनमें अनुप्रास अलंकार की छटा है। प्रलय चल रहा अपने पथ पर, पथ पर इस पंक्ति में प्रलय का मानवीकरण किया गया है, अतः यहाँ मानवीकरण अलंकार है। भाषा में गंभीरता के बावजूद प्रभावमयता का गुण विद्यमान है। अब इसमें देखो चाक्षुष बिंब भी है, आप इसको लिख सकते हैं चाक्षुष बिंब भी है, ठीक है, और करुण रस भी है क्योंकि पूरी कविता में करुण रस है।
लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व न संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। वो कहती है कि हे विश्व, यानी विश्व संसार के सारे लोगों को संबोधित करते हुए कहती है कि हे संसार के लोगों, अपनी ये जो थाती है, जो धरोहर है, इसे लौटा लो, मेरी करुणा हा हा खाती है, मेरी करुणा हा हा खा रही है, अर्थात अब मैं इससे बहुत थक चुकी हूं, मैं इससे परेशान हो चुकी हूं। ना संभलेगी यह मुझसे, अब यह मुझसे नहीं संभलने वाली है, इससे मन की लाज गंवाई और मैंने इस धरोहर के कारण ही अपने मन की लाज भी गंवा दी। क्योंकि जो महिला या पुरुष के किसी से प्रेम करता है तो वो समाज में अपनी लाज गंवा देता है, लोग उसको बेशर्म, मन चला या चंचल, तमाम तरह के जो अपशब्द हैं वो उनको सुना देते हैं। इसकी जो व्याख्या है, देवसेना अपनी वेदना व संसार को संबोधित करते हुए कहती है कि हे संसार के निष्ठुर लोगों, अपनी धरोहर मुझसे लौटा लो, मेरी करुणा हा हा कर, कर रही है, तुमने मुझे जो कुछ दिया है वह अमानत वापस ले लो, अब मैं इसे नहीं संभाल सकती, इसके कारण मैंने अपनी मन की लज्जा भी गंवा दी है। कहने का आशय है कि देवसेना प्रत्यक्ष रूप से स्कंदगुप्त को लक्ष्य करके कहती है कि तुम्हारी प्रेम रूपी धरोहर वापस ले लो, अब मैं इसे नहीं संभाल सकती, अर्थात मैं प्रेम करने में सक्षम नहीं हूं, मैंने इस प्रेम के कारण अपनी लज्जा भी गंवा दी है। देवसेना की वेदना की चरम अभिव्यक्ति है, वह प्रेम के कारण अपनी लाज भी नहीं बचा पाती है। यहाँ कवि ने देवसेना की प्रेम की वेदना का मार्मिक चित्रण किया है। यह इसका भाव सौंदर्य है, भाव पक्ष है। कला पक्ष, भाषा खड़ी बोली हिंदी है, भाषा तत्सम प्रधान है। लौटा लो यह अपनी थाती, इसमें रूपक अलंकार है। लौटा लो इसमें अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि यहाँ लावर्ण की आवृत्ति हुई है। हा हा खाती, इसमें हा हा दो बार है, इसलिए इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। छायावादी प्रवृत्ति का दुखवाद प्रकट हुआ है। काव्यांश में संगीतात्मकता का गुण है और करुण रस की अभिव्यक्ति हुई है। ये इसका कला पक्ष है। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस पाठ के प्रश्नोत्तर के लिए यानी devsena ka geet, इसके प्रश्नोत्तर यदि आपको देखने हैं तो आप उसके लिए हमारा दूसरा वीडियो सर्च कर सकते हैं और कार्नेलिया का गीत, उसकी व्याख्या भी आप दूसरे वीडियो में देख सकते हैं। धन्यवाद।